हेलो फ्रेंद्स स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में सबसे पहले आप सभी लोग का धन्यवाद मेरे पहले वीडियो को इतना सपोर्ट करने के लिए जो की एक मैक्बुक प्रो 16-inch की अन्बॉक्सिंग के ऊपर था अचके इस वीडियो में हम आपल के एक और प्रोड़क्ट आइमक की अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं अन्बॉक्सिंग विद सुमीत तो आइमक हमारा घर आ चुका है इस बार मैंने से होम आपल सुल जाने की जहमत नहीं उठाई तो आप जैसे देख सकते हैं यह बॉक्स में पुरा पैक हो क्या है एक रपेजियम शेप का बॉक्स है अगर मैं आप साइट से दिखाऊ तो इस तरीके से और चलिए अब इसको खोलते हैं यहाँ पर एक टेप लगी हुई है टेप म अब इसे मैं खोलता हूँ है तो है कि वाओ यह है आपकल का 2020 मॉडल 278 आइच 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 यहाँ पर चोटा सा यह ग्रीन एरो है जिसको पकड़के हम इस टेप को भी हटा देते हैं खोलने के लिए अब हम इसके इस बॉक्स को भी अब हम खोलने वाले हैं और फाइनली आई मैक के दर्शन होंगे इसमें यह डिजाइन पाइपल इन कालिफोर्निया तो इस व्लॉप इस अन्बोक्स को थोड़ा अलट करेंगे मैं आपको इसके अंदर माउस और की बोर्ड है यह मैं आपको आपको बाद में दिखाऊ हुआ आज अब से पहले देखते हैं में परड को अश्य से रीज़ अब बाद में अगबॉक्स करते हैं तो अब ही इसको अब आते हैं तो यहां पर यह एक आपल ने एक इन्फोर्मेशन शेयर की हुए है यूजर रिक्वार एक्सेप्रेंस ऑफ तब सौफ़वेर टॉम्स का दिया हुआ है और साथ में यह इंग्लिश में एक फ्रेंच जर्मन और एक लास्ट चाइनीज में भी इंगरीज में है तो अब इसके पॉलिथिन रैपर को मटाते हैं हम इंदुस्तानियों का पॉलिथिन रैपर के साथ एक अलगी फ्रेम चलता आ रहा है मेरे घर पे तो आज भी रिमोट जिस रैपर में पैको के आया था उसी में आज भी है नीचे कॉमेंट सेक्शन में आप लोग भी अपने घर का एक्सपीरियेंश शेयर करें यहाँ पर पीछे आप देख सकते हैं यहां पे सारे पोर्ट्स हैं सबसे पहले यहाँ पर यह यह हैड फोन जैक है उसके बाद यह यहाँ पर SD Card Slot है इसके अलावा यहाँ पर यह चार USB A Port है और दो Thunderbolt 2 USB C Port है और लास्ट में यह हमारा 10 Gigabit का Ethernet Port है साथी में यहाँ पर उपर Heat Exhaust के लिए Window दी हुई है इसके नीचे यहाँ पर यह RAM Door है RAM आप यहाँ पर up to 128 GB तक आप इसे Configure कर सकते हैं और साथी में यहाँ पर नीचे यह प्लग दिया हुआ है iMac को पावर करने के लिए और आखरी में यहाँ पर इसे on करने के लिए पावर बटन दिया हूँ अब हम लोग इसको पूरा अन्बॉक्स कर चुके हैं तो इससे पहले कि मैं इसे प्लाग इन करूँ और इसे स्टार्ट करूँ पहले इसकी जो इसको देख लेते हैं उसके बिना तया स्टार्ट भी नहीं होगा तब से पहले यह पावर केबल यह पावर केबल जो है इसकी आई तिंग अल्मोस दो मीटर लंबी है तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इसके असेसरी बॉक्स को अनबॉक्स करना जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर यह अंदर मैजिक कीबोर्ड है और साथ ही में यहाँ पर यह मैजिक माउस है बहुत ही अच्छे से इसको रैपर में डाला हुआ है पीछे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपल का लोगो है इसके साथ ही आपको यहाँ पर आपल का लोगो क्लियर दिखेगा और इसके लवाँ यहाँ पर उपर इसे अन ओफ करने के लिए यह एक चोटा सा बटन है यह उपर बड़ाई स्लीक डिजाइन है और यहाँ पर भी आपको आपल का लोगो इजिली विजिबल है यह यहाँ पर मैजिक कीबोर्ड है जैसा कि आप देख सकते हैं और यहाँ पीछे भी आपल का शांदर लोगो है और चलिए अब इसके एक रैपर को हटाते हैं Dimension wise यह बिलकुल ही Macbook Pro 16 के Magic Keyboard जितना है वैसे ही और इसमें आप कीज भी देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट कीज है और लुप बड़ा ही प्यारा है इसका अब चलिए देखते हैं इस बॉक्स के अंदर और क्या है यहाँ पर यह चोटा सा यह पैकेट है इसको उपन करते हैं तो इसके अंदर सबसे पहले हैं में यह चोटा सा एक पुक्लेट टाइप का मिलता है आई मैक जिसमें इस मैक के कुछ फीचर्स के बारे में लिखा हुआ है और यह फीचर्स मैं आपको बाद में बताता हूँ डिटेल में थोड़ा सा इसके लवाए एक यह और चोटी सी बुक है स्पेसिफिक एक्शन की फिर से एक और है मैं पढ़ता नहीं हूँ रिजन मैंने पहले विडियो में डाल दिया है और साथ ही में ही यहाँ पर है यह यह अपर लोगों के स्टीकर्स अब ही यह मेरे पास दो और हो गए हैं यह मेरे पुराने Macbook Pro के स्टीकर्स हैं जो रख्या में मेरे बास और इसके साथ ही यहां पर Apple आपको एक इस स्क्रीन साफ करने के लिए एक कपड़ा सा दिता है अब यहां से आप इस स्क्रीन को साफ कर सकते हैं साथ ही में यहां पर यह चार्जिंग केबल है जो जिसे आप अपना Magic Keyboard और Magic Mouse को चार्ज कर सकते हैं माउस का जो चार्जिंग पोर्ट है वो नीचे की तरफ है जिसके वज़ जैसे चार्ज करते टाइम आप शायद इसे इस्तमाल नहीं कर पाएंगे तो अब हम इस टेक्स्टॉप को स्टार्ट करते हैं कि फाइनली मैंने अपना यह डेक्स्टॉप कर लिया है अब मैं आपको अपने इस आई मैक के कॉंफिगरेशन के बार में बताता हूं तो जो आई मैक है यह मैंने 27 इंच आई मैक लिया है और जो इसका बेस कॉंफिगरेशन है यह मैंने 3.8 GHz 8-core प्रोसेसर वाला लिया है ब दिस्प्ले जिसमें आपको रिफ्लेक्शन बहुत ही कम दिखेगा अल्मोस्स नेगलेजिबल तो इनके से अगर आप काम करते हैं और आपके प्रोब्लम है कि आपकी स्क्रीन पर बहुत जादा लाइट का रिफ्लेक्शन आता है बहले हो सनलाइट हो या फिर आपके रूम म यूज़ कर सकते हैं प्रोसेसर जो है वो मैंने 3.6 GHz 10-core i9 प्रोसेसर लिया है यह लास्ट अपल का प्रोडक्ट रहेगा आई मैक में जो की इंटल का प्रोसेसर यूज़ कर रहा है इसके बाद आने वाले सभी आई मैक में आपको अपल सिलिकन ही मिलेगा मैंने यहां पर राम चूज़ की है वह 8GB की ही राम चूज़ की है आई मैक के इस मॉडल में आप राम को भी खुद से कस्तमाइज कर सकते हैं मेरे पर्सनल ओपिनियन में यहां पर आप राम को खुदी अपग्रेड करें एक थर्ड पार्टी वेंडर राम यूज़ करके क्योंकि आपल आपको 6-700 इरो में अच्छे अच्छी कंपनी की राम है अपर थर्ड पार्टी की राम यहां पर मिल जाएगी जिसको आप कंफिगर कर सकते हैं मैं यहां पर राम को खुदी कंफिगर करूंगा और मैं इसके लिए वीडियो बनाऊगा दिखाने के लिए कि आप खुद से ही और मैंने यहां पर 16GB का ग्राफिक्स का लिया है रिडियोंट प्रो 5700XT का और साती साथ मैने यहां पर हार डिक्स लेए वह मैंने यहां पर 2TB की SSD हार डिक्स यहां पर मैंने आप्शन चूज चूज किया है इसके अलावा मैंने यहां पर 10GB का 10GB Ethernet पोर्ट यहां पर मैंने सलेक्ट किया है माउस और ट्राइक पैब मैंने जो साथ में आता है basic configuration वही लिया है उसके अलावा मैंने इसमें कोई भी pre-install software नहीं लिया है अब हम यहां पर test कर रहे हैं इसके facecam की और integrated microphones की Apple ने iMac पे जो facecam है उसको upgrade किया है अब इस पे आपको HD quality का facecam मिलेगा 1080 pixel का साथ ही साथ Apple ने आपे जो integrated microphones हैं वो studio quality के use किये हैं जो की बहुत ही ज़्यादा very high signal to noise ratio के साथ आते हैं तो आप खुद भी experience कर सकते हैं video quality और मेरी audio quality तो अब हम इसके speakers चेक करते हैं दन्यवा दोस्तों तो यह था हमारा video iMac की unboxing का जो भी लोग मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं मेरे उनसे request है कि वो मेरा पहला vlog जो की MacBook Pro 16-inch की unboxing का था जाके उसको भी देखें और उसे भी like करें और share करें आगे भी मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके के interesting videos लाता रहूंगा इसी के साथ आप अपना और अपनों का ध्यान रखें कोरोना से बचने के लिए सारे measures लें मास्क पहने, safe distance को मेंटेन करें और साथ इसाथ मेरे इस वीडियो को like share करें और मेरे इस चैनल को subscribe करें जैहिन